Welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे SBI Life Insurance Limited की analysis करेंगे। आने इस वीडियो में देखेंगे आने वाले नेक्स्ट वीक में, प्लस जब कल के दिन मंडे को मार्केट ओपन होगा तो किस तरीके से प्राइस एक्शन पैटर्न दिखाएगा और इसके इंपॉर्टेंट लेवल्स कैसे रह सकते हैं। तो पिछले कुछ दिनों में बहुत ही अच्छी इसने रैली दिया है। अगर देखेंगे तो 1300 के आसपास से लगभग लगभग इसने रैली दिया है 1900 के आसपास। एंड ये रैली देने के बाद यहाँ पे फर्स्ट टाइम आपको यहाँ पे एक प्राइस एक्शन पैटर्न जो है वो कहीं ना कहीं चेंज होता हुआ नज़र आया होगा। क्यों? इसके पहले अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अप ट्रेंड में था, यहाँ पे फर्स्ट टाइम ऐसा होने की संभावना थी, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इसने अपना जो भी पैटर्न था उसको चेंज नहीं किया और यहीं से रिवर्स लेके ऊपर की ओर चला गया। लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं जिस तरीके से प्राइस एक्शन पैटर्न बना है, ठीक है, यहाँ पे ये चेंज हो रहा था, फिर से ब्रेक होने की लास्ट टाइम जैसे कोशिश हुआ था, लेकिन लास्ट टाइम इस तरीके से ऊपर निकल गया था, इस पर ऊपर नहीं निकल पाया और इस पर फेल होकर नीचे की ओर ट्रेड इस तरीके से कर रहा है। अभी हमारे पास क्या है, अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो इस शेयर के अंदर अगर हम लोग कुछ ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं तो हम लोग चलिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पहले ड्रॉ करते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे लगभग लगभग एक ये सपोर्ट रेजिस्टेंस है, ठीक है, एक ऊपर का, एंड इसके पहले वाला अगर हम लोग ड्रॉ करने की कोशिश करें तो बिल्कुल हमारे पास एक सपोर्ट रेजिस्टेंस यहाँ पे बनेगा, राइट। तो ये अगर आप देखेंगे जिस तरीके से ट्रेड किया है, यहाँ से बहुत सही तरीके से ऊपर की ओर गया एंड फिर नीचे आके ये एक दोबारा यहाँ पे ऊपर की ओर निकला था, अगेन नीचे की ओर आ रहा है। तो ये कितना नीचे आ सकता है, तो इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट था उन लेवल्स के आसपास आया था। तो इस, आ, इस रैली का स्टार्टिंग पॉइंट कितना है, लगभग लगभग 1600 के आसपास है, ठीक है। तो इतना ज़्यादा नीचे आएगा कि नहीं ये हम लोग देखेंगे, लेकिन टेक्निकली अगर ऊपर से नीचे आता है, अगर गिरता है तो जितना गेन दिया है इसने, ठीक है, उतना गेन इसको लूज करना चाहिए। तो 1675 हमने मान लिया कि अगर बहुत ज़्यादा कहीं सेलिंग आती है तो इन लेवल्स के आसपास आ सकता है, और उसके बाद भी ज़्यादा सेलिंग आती है तो यहाँ पे एक इस तरीके का पैटर्न ये फॉर्म कर लेगा एंड ऐसे पैटर्न फॉर्म होता है तो हम लोग जान देख रहे हैं कितना नीचे आ सकता है। लेकिन एनीवे इतना ज़्यादा नीचे अभी आने वाला नहीं है, लेकिन जो हम लोग को टेक्निकली नज़र आ रहा है, ठीक है, एटलीस्ट ये 1700 से लेके ये नीचे वाला लेवल जो है 1650 के बीच में एक सपोर्ट ढूंढ सकते हैं। अगर अभी वाला जो हमारा रीसेंट सपोर्ट जिसके आसपास ट्रेड कर रहा है ये ब्रेक होता है तब ये सारी चीज़ें यहाँ पे ऑन होंगी। अभी हमने नीचे की बहुत बात कर ली, ऊपर की अब कुछ बात करते हैं। अगर ऊपर देखेंगे तो इस तरीके से यहाँ पे इसका सपोर्ट पॉइंट है, ठीक है। अब ये सपोर्ट यहाँ पे यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न क्या हो रहा है, यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न टर्न हो रहा है और ये डाउन ट्रेंड में जा रहा है। तो इस प्राइस एक्शन पैटर्न को वन आवर टाइम फ्रेम पे जब हम देखेंगे तो जब ये अप ट्रेंड में शिफ्ट होगा, ठीक है, जब ये हायर हाई हायर लो बनाने लगेगा तब जाके हम लोग अगर इस सपोर्ट के आसपास ऐसा कुछ होता है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इन दोनों पॉइंट को कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके पहले कोई पॉइंट है नहीं तो ऐसा ट्रेंड लाइन बनेगा नहीं। और जब ये ब्रेकआउट होगा, मतलब ये जो ट्रेंड था शॉर्ट टर्म के लिए ये डाउन ट्रेंड था, अब चेंज हो रहा है, तब हम लोग कुछ यहाँ पे फिर से ऑल टाइम हाई के बारे में सोच सकते हैं। एंड ऐसे सिनारियो में ये यहाँ पे एक चैनल पैटर्न क्रिएट करने की कोशिश करेगा। वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे आप तो अगर आप देखेंगे तो पिछले दो तीन वीक से यहाँ पे अपने आप को होल्ड करने की बहुत सही तरीके से कोशिश कर रहा था और बहुत ही अच्छा प्राइस एक्शन पैटर्न भी बना रहा था, लेकिन लास्ट वीक में इसने इसको ब्रेक डाउन कर दिया है। तो कहीं ना कहीं इसका वन इज टू वन जो है लगभग लगभग हमारा सेवनटीन हंड्रेड, सेवनटीन हंड्रेड सेवेंटी के आसपास है और यही हमारा एक ब्रेकआउट लेवल है जहाँ पे यहाँ से ब्रेकआउट देके ऊपर की ओर गया है। तो अगेन यहाँ पे एक कैंडल अगर फॉर्म होती है तो एक नीचे की ओर अगर ये लगभग लगभग सिक्सटीन, सेवनटीन सिक्सटी के लेवल को ब्रेक कर देता है, कितना सेवनटीन सिक्सटी के लेवल को नेक्स्ट कैंडल अगर वीकली ब्रेक करता है तो ये लगभग लगभग सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव के आसपास आके ट्रेड करता हुआ हम लोग को नजर आ सकता है। एंड सिंस सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव, सिक्सटीन ट्वेंटी के लेवल्स यहाँ से एक बाउंस बैक मिलने की प्रॉबिलिटी है। तो ऐसे सिनारियो में थोड़ा सा हो सकता है ऊपर से नेगेटिव कैंडल हो एंड बाद में कहीं जाके ऊपर की ओर क्लोजिंग दे दे। तो दो इंपॉर्टेंट लेवल है सेवनटीन सिक्सटी एंड नीचे की ओर देखेंगे तो सेवनटीन ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर के आसपास का लेवल वीकली टाइम फ्रेम पे। एंड अगर ये यहाँ से ऊपर की ओर निकलने की अभी अगेन वापस कोशिश करता है, मान लेते हैं जहाँ पे ओपन होता है यहीं से ऊपर निकलने की कोशिश करता है, तो 1845 से हमें एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। हो सकता है अगर ऊपर जाए तो फिर से अगेन इन्हीं लेवल्स के आसपास आके क्लोजिंग दे दे। तो नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी थोड़ी सी हाई ज़्यादा नज़र आ रही है बिकॉज ऑफ यहाँ पे जो प्राइस एक्शन पैटर्न बना है और सही प्राइस एक्शन पैटर्न बना है। वीकली टाइम फ्रेम पे कहीं ना कहीं हमें एम पैटर्न दिख रहा है, उसका एक्टिवेशन भी हो गया है and one is to one के हिसाब से अभी जब टारगेट मिलेगा तो ये स्टार्ट हो जाएगा, मतलब और तेज़ी से देखने को मिलेगा। अगेन कोई चीज़ यहाँ पे बचा सकती है तो जैसा हम लोगों ने अभी वन डे टाइम फ्रेम पे देखा था, यहाँ पे जो स्विंग है यही हमारा एक सपोर्ट लेवल बन सकता है क्योंकि एक ब्रेकआउट लेवल है। तो अगर यहाँ टच करके यहाँ से ओपनिंग है, इस टच करके वापस जाता है तो इन लेवल से जैसा हम लोगों ने डिस्कस किया 1845 एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा और इसको ऊपर जाने की ओर नहीं देगा। अगेन हम लोग अब वन आवर टाइम फ्रेम पे चलते हैं। जैसा डिस्कस किया था कि वन आवर टाइम फ्रेम पे अगर इसको चेंज करना है, प्राइस एक्शन पैटर्न अगर चेंज होगा तो वन आवर टाइम फ्रेम पे हमें पता चल जाएगा कि अप ट्रेंड में शॉर्ट टर्म के लिए शिफ्ट हो रहा है। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे तो ये जो रेंज बनाया है, ठीक है, यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन हम लोग को इस तरीके से मिल जाएगी। जब ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा तब जाके हम लोग को एक अच्छा प्राइस एक्शन पैटर्न ऊपर की ओर देखने को मिलेगा। अदरवाइज नीचे की ओर जा रहा है तो नीचे एटलीस्ट हम लोग इसका वन इस टू वन ऊपर नीचे की ओर प्लॉट करेंगे तो ये जहाँ से बाइंग है सिक्सटीन हंड्रेड सेवनटीन वाला जो लेवल है ये एक लेवल इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, सेवनटीन हंड्रेड सिक्सटीन हंड्रेड सेवेंटी का लेवल, ठीक है। तो अगर ऊपर से नीचे आता है तो इसका वन इस टू वन इतना दिख रहा है, तो हो सकता है इन लेवल्स के आसपास आए, फिर से यहाँ पे ऊपर जाने की कोशिश करे और ऐसे में हमें एक बड़ा चैनल पैटर्न देखने को मिले। लेकिन जिस लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है यहीं पे ये फिर से अगर चेंज करता है, हायर हाई हायर लो इस तरीके से फॉर्मेशन स्टार्ट करता है तो अगेन ये ट्रेंड लाइन के आसपास जा सकता है एंड ब्रेकआउट मिलता है तो हम लोग ऊपर के बारे में कुछ सोचेंगे, अदरवाइज यहाँ पे वेट एंड वॉच कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video.